नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 1 August 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी शनिदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज शनिवार है, श्रावण मास शुक्ल पक्ष की आज त्रयोदशी तिथि है जो रात्रि में नौ बजकर के चौवन मिनट तक है और इसके पश्चात चतुर्दशी तिथि है। मूल नक्षत्र है प्रातःकाल छह बजकर के उनचास मिनट तक और इसके पश्चात पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र है, वैधृति योग कौलव करण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज धनु राशि में रहेंगे और अभिजित मुहूर्त का समय दिन में ग्यारह बजकर के अड़तीस मिनट से दोपहर बारह बजकर के इकतीस मिनट तक का होगा। वही राहु काल प्रातः नौ बजे से साढ़े दस बजे तक। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य से चिरकाल तक लाभ लेना हो, ऐसे प्रत्येक कार्य को अभिजित मुहूर्त में प्रारंभ करना चाहिए। ये अभिजित मुहूर्त हरि को अति प्रिय है। राहु काल में कोई भी नया कार्य प्रारंभ नहीं करना चाहिए। आज प्रदोष व्रत है और शनि त्रयोदशी भी है। जन्म कुंडली में दो ग्रहों की युति, ज्योतिष शास्त्र में दो ग्रहों की युति को बड़ा ही श्रेष्ठ माना गया है, विशेषकर वो दोनों के दोनों ग्रह अगर शुभ ग्रह हों। वैसे तो पापक ग्रह की भी युतियां कई बार बहुत बेहतर रिजल्ट देने वाली होती हैं, यानी ज्योतिष शास्त्र युति को बड़ा श्रेष्ठ मानता है। युति अर्थात युग्म, जोड़, योग। तो दो ग्रहों की युति से बनने वाला योग जातक के जीवन काल में क्या प्रभाव देता है, कई योगों के माध्यम से आप इसके बारे में जानते हैं। वहीं जन्म कुंडली में चंद्रमा और बुध, इन्हें पिता और पुत्र की संज्ञा प्राप्त है, जैसे सूर्य और शनि को। ये दोनों ग्रह यानी चंद्रमा और बुध युति बना लें तो जातक के जीवन काल में इसका क्या प्रभाव देखने को मिलेगा, आज जानेंगे इस योग के बारे में, इस युति से मिलने वाले प्रभाव के बारे में आज दिव्य महाप्रयोग में। तो दिव्य महाप्रयोग के बारे में बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। शुक्र वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं, राहु मिथुन राशि में, बुध राशि परिवर्तन करके आज चंद्रमा की राशि में सूर्य के साथ इन्होंने युति बनाया, बुधादित्य योग का निर्माण किया और वहीं गुरु, चंद्रमा और केतु ये तीनों ग्रह युति बनाकर धनुराशि में संचरण कर रहे हैं। शनिदेव यथावत मकर में और मंगल मीन में यथावत गोचर कर रहे हैं। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि। अगर आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। सूर्य और शनि की युति हो जन्म कुंडली में तो आमतौर पर जातक पिता पुत्र में अगर देखा जाए तो मतभेद होने लगता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि कुंडली में सूर्य शनि की युति हो तो जिसकी कुंडली में यह युति है वो निसंदेह उसके लिए बहुत श्रेष्ठ फल प्रदायक है। जैसे चंद्रमा और बुध की युति जन्म कुंडली में हो तो इसे ऋषियों ने अत्यंत श्रेष्ठ कहा है। निसंदेह एक छोटी कमी पुरुषों के लिए बताया, स्त्रियों के प्रति अति आसक्ति, सबने कहा, चाहे वो बृहद जातक हो चाहे जितने भी ऋषियों ने, सबने एक मत में कहा कि चंद्रमा और बुध की युति हो तो जातक अत्यंत सुंदर बोलने वाला, कविता करने वाला, बातों ही बातों में कविता रच ले इस तरह की क्षमता वाला, वाणी अत्यंत मधुर, अपनी वाणी से सबको अपनी ओर आकृष्ट करने वाला, परंतु स्त्रियों में अति आसक्त। ऐसा जातक स्त्रियों के प्रति अति आसक्त होता है, सबने एक स्वर से कहा। हालांकि ऐसे जातक को अत्यंत चतुर, बुद्धिमान, धनवान, निपुण और सुखी बताया। यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा और बुध की युति है तो यह अत्यंत श्रेष्ठ स्थिति है, उच्च कोटि का ये एक योग है। चंद्रमा और बुध की युति का ये योग निसंदेह आपके जीवन काल में श्रेष्ठ फल प्रदायक है, सभी प्रकार के सुखों को देने वाला है। चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। गोचर कुंडली में चंद्रमा आपकी राशि से आज नवम भाव में संचरण कर रहे हैं, भाग्य भाव में संचरण कर रहे हैं। गुरु और चंद्रमा की युति, गज केसरी योग का निर्माण निसंदेह बढ़िया है आपके लिए। आज जो भी कार्य आप शुरू करेंगे उसका रिजल्ट आपको मिलेगा। हाँ, थोड़ा समय अवश्य लगेगा, तुरंत ही परिणाम नहीं मिलने वाला है, लेकिन थोड़े समय बाद आपको इसका पूरा पूरा परिणाम मिलेगा और बेहतर परिणाम मिलेगा। व्यापारी और नौकरी पेशा दोनों के लिए कहूंगा आज दिन थोड़ा मेहनत भरा है, लेकिन चूंकि जैसा मैंने कहा कि परिणाम आने वाले दिनों में मिलेगा और श्रेष्ठ परिणाम मिलेगा, अतः अपने कार्य से न चूकिए, समय व्यर्थ न गंवाइए और अपने काम को आगे बढ़ाने में पूर्णतः लग जाइए। मेष राशि के लोगों को अगर कोई नया व्यापार शुरू करना है तो बिल्कुल आप कदम आगे बढ़ा सकते हैं।
कोई कार्य आरंभ करने के लिए, कोई कार्य प्रारंभ करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। प्रारंभ करिए, मेहनत करिए, सफलता मिलेगी। रुका हुआ पैसा प्राप्त होना, आज ऐसी स्थिति दिखाई पड़ रही है। मैं पुनः कहूंगा, व्यापारियों को कारोबार व्यवस्थित करने में लगिए, कारोबार को ठीक ढंग से कैसे चलाया जाए उसमें लग जाइए। व्यापार के सिलसिले में यात्रा करनी पड़ सकती है जो कि आपके लिए बेहद फायदेमंद है। व्यापार में निवेश करना, खर्च बढ़ाना निसंदेह आपको आपके लिए फायदेमंद है। आज हो सकता है जल्दबाजी में कोई ऐसा फैसला लेना पड़ जाए जिससे आपको नुकसान हो, तो मैं एक सलाह दे दूं कि जब फैसला ले ही रहे हैं तो जल्दबाजी में क्यों, क्यों ना शांत मन से एक बार विचार कर लिया जाए, आगे पीछे सोच लिया जाए, फिर हम निर्णय ले लेते हैं। जमीन जायदाद खरीदने की अगर कोशिश कर रहे थे, थोड़ी सावधानी रखिएगा, इस मामले में थोड़ी परेशानी हो सकती है, कहीं झूठ का आप शिकार हो जाएंगे। और आप खुद अगर कोई जमीन ऐसा बेचना चाहते हैं या कोई प्रॉपर्टी बेचने वाले हैं तो उसमें झूठ का सहारा मत लीजिए, नहीं तो मुश्किल में पड़ेंगे, कोर्ट कचहरी के चक्कर में पड़ जाएंगे। अविवाहितों के लिए दिन इस मामले में बेहद खास है कि विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है और दाम्पत्य जीवन सुखद है। जीवन साथी से आज आपको सहयोग मिलेगा, जीवन साथी से सम्मान मिलेगा। दाम्पत्य जीवन सुखद होने के कारण घर का माहौल बहुत बढ़िया और विद्यार्थियों के लिए सामान्य दिन जरूर है, लेकिन मेहनत करते हैं तो परिणाम बहुत ही श्रेष्ठ निकल करके आ रहा है। भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के भोलेनाथ की आराधना करना, आज उनकी हो सके तो पंचोपचार आप पूजन अवश्य करिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। वृषभ की बात कर लेते हैं। वृषभ राशि के जातकों के लिए कार्यस्थल पर आज दिन ठीक ठाक जाने वाला है। कार्यस्थल पर जो भी अधिकारी वर्ग हैं आपको महत्व देंगे, कार्यक्षेत्र में भी मान सम्मान मिलेगा, मौका मिलेगा आज आपको कि दूसरों की आप मदद कर सकें, साथ के लोगों की मदद कर सकें। हो सकता है किसी और के पुराने मसले को आप सुलझा सकेंगे, या हो सकता है कार्यस्थल पर कोई ऐसा मसला हो जिसके चलते कोई परेशानी उत्पन्न हो रही हो, कार्यस्थल पर परेशानी उत्पन्न हो रही हो, वो आपके द्वारा सुलझा लिया जाएगा। दोस्त हो या प्रेमी, उनके साथ संबंध को मधुर बनाने की कोशिश करिए, ये सही समय है, संबंध मधुर बनेगा। और वहीं घर परिवार के लिए अगर कोई फैसला लेना चाहते हैं तो आज जरूर लीजिए, आज आपके द्वारा लिया गया फैसला पूर्णतः सही होने वाला है। जितने भी रोजमर्रा के काम हैं सब पूरे होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। भूमि भवन से संबंधित कोई काम है वो पूरा होता दिखाई पड़ रहा है। कारोबार में आज व्यस्तता बनी रहने वाली है और राजनीति के फील्ड से जुड़े हुए हैं तो दिन बेहद खास है। वहीं मीडिया के फील्ड से जुड़े हुए हैं तो और मीडिया के क्षेत्र में पढ़ाई कर रहे हैं तो ऐसे विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बेहद सफलता प्रदायक है। बस आज आपको दो तीन चीजों का ख्याल रखना है, अपने खर्च पर नियंत्रण रखना है, कार्यस्थल पर है, व्यापारिक स्थल पर है, बहस या मतभेद जैसी स्थिति नहीं बनने देनी है और अगर ऐसा होता है तो आपको उससे दूर हो जाना है। हालांकि एक बात बता दूं कि ऐसी स्थिति में फंस जाते हैं तो उसी बात का समर्थन कीजिए, वही बात कहिए जो सही हो और जिसका आपके आपका दिल कहता है कि यह सत्य है, उस पक्ष में जाइए। प्रेम संबंध में सकारात्मक बदलाव दिखाई पड़ रहे हैं। अगर प्रेम संबंध में कोई परेशानी थी तो दूर हो जाएगी। दाम्पत्य जीवन पूर्णतः सुखद और घर का माहौल भी बढ़िया बना रहने वाला है, यानी सब कुछ बढ़िया। विद्यार्थियों के लिए भी दिन बेहद खास है। वृषभ राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो दिन बहुत, बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है, हर तरह से आपके पक्ष में। परीक्षा इत्यादि अगर आपने दे रखा है तो परिणाम बिल्कुल आपके पक्ष में आने वाले हैं। रोग में अगर सेहत को लेकर के कोई परेशानी थी, कोई रोग था तो रोग में सुधार होगा। वाहन चलाते हैं तो जरा सावधान होकर के चलाइए, चोट चपेट की घटना घटित हो सकती है। आज रुद्राष्टकम का पाठ करिएगा। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज ऑरेंज। मिथुन की बात कर लेते हैं। मिथुन राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? खुशियां। आज चहुओर से आपको खुशियां प्राप्त होने वाली है। कार्यक्षेत्र में खुशी मिलने वाली है तो वहीं घर पर खुशी का माहौल रहने वाला है। नौकरी पेशा है, दिन बहुत बढ़िया। व्यापारी हैं, दिन बहुत बढ़िया। कोई महत्वपूर्ण कार्य पूरा होने वाला है और जिसमें आपके साथ के लोग मददगार भी आपके लिए होंगे। और अधिकारी वर्ग अगर कार्यस्थल पर हैं, आपके साथ बहुत अच्छा व्यवहार करेंगे, खुश रहेंगे आपसे, तो अधीनस्थों का भी सहयोग मिलेगा। यानी नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बेहद खास। बस एक बात का ख्याल रखिएगा, किसी को आज उधार मत दीजिएगा, उधार देने से संबंध बिगड़ेगा। और बिना सोचे समझे किसी से कोई वादा मत करिएगा, इससे भी संबंध बिगड़ेगा। व्यापारी हैं तो दिन बहुत खास है आपका। व्यापार से संबंधित अगर कोई मसला है जो कोर्ट कचहरी में लगा हुआ है, लंबित है, तो ये समझ लीजिए कि दिन आपके लिए बेहद खास बना रहने वाला है, पक्ष में आने वाला है जो भी अगर उसका निर्णय आता है। कारोबार में वृद्धि वृद्धि के संयोग बन रहे हैं। और अगर वाहन चलाते हैं तो बिल्कुल सावधानी के साथ चलाइए, वाहन से चोट चपेट की घटना, चोट लगने का भय है। एक और बात का ख्याल आपको रखना है, आज मद्यपान से दूरी बनाइए और किसी को आज उधार मत दीजिएगा, नहीं तो जिसको भी उधार देंगे उसके साथ संबंध खराब होगा। मकान, भूमि से संबंधित कोई कार्य कर रहे हैं तो जरा सावधानी से करिए। और प्रेम प्रस्ताव असफल होना, विवाद होना और आपको किसी मुश्किल में डाल दे ऐसी स्थिति का उत्पन्न करना संभव है, अतः प्यार का इजहार आज बिल्कुल मत करिएगा। विद्यार्थी आज असंतुष्ट होंगे मिलने वाले परिणाम से, पेट से संबंधित परेशानी हो सकती है, तो खान पान का ध्यान दीजिए, खुद का ध्यान दीजिए। खुद को समय न दे पाने के कारण इस प्रकार की परेशानी उत्पन्न हो रही है। भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के भोलेनाथ के ऊपर नारियल का जल अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है। कर्क की बात कर लेते हैं। कर्क राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? कर्क राशि के जातकों के लिए देखा जाए तो आज दिन है सामान्य, लेकिन आप इस दिन का लाभ उठाएंगे। अचानक कहीं से लाभ की स्थिति बनेगी। आज आपकी योजना भी पूर्णतः सफल होने वाली है। आज आपकी छठी इंद्रिय भी पूरी तरह जागृत रहेगी। दिन भर कब कौन सी घटना कैसी घटित होने वाली है इसका पूर्वाभास आपको होता रहेगा। कोई भी काम एकाग्र होकर के करिए, आपको उसमें सफलता मिलेगी। जो भी करिए सोच विचार करके करिए, आपको सफलता मिलेगी। नई योजना बनाने के लिए दिन बेहद खास है। छोटी छोटी बातों पर भी ध्यान देना बेहद जरूरी है। सफलता के लिए ये छोटी छोटी चीजें ही कई बार एक साथ जुड़ करके बड़ी बन जाती हैं। संतान की ओर से कोई अच्छी खबर का मिलना, संतान की ओर से मिलने वाली खुशखबरी आज आपके आत्मबल को बढ़ बढ़ा देगी। और व्यापारियों के लिए, लिए देखा जाए तो दिन वैसे तो व्यापार के लिए मिला जुला है, लेकिन फिर भी फायदा होगा। नौकरी कर रहे लोगों के लिए थोड़ी सी परेशानी आ सकती है उस समय जब ट्रांसफर की कोई ऐसी खबर मिले या ऐसा इशारा मिले जो आप न चाहते हो। एक और बात बता देता हूं, किसी की बुराई मत करिएगा, किसी की चुगली मत करिएगा। और व्यापारियों को एक और बात बता देता हूं, किसी को पैसा उधार आज नहीं देना है, उधार करने से आज मुश्किल में पड़ेंगे। लॉटरी इत्यादि की टिकट खरीदते हैं तो आज बिल्कुल मत खरीदिएगा, नुकसान हो जाएगा। दाम्पत्य जीवन में आज थोड़ी अनबन होगी, लेकिन जीवन साथी के साथ संबंध मधुर रखिए, जीवन साथी की सेहत का ख्याल रखिए। प्रेम संबंध में अगर तनाव होता है उसे दूर करने का प्रयत्न करिए। और विद्यार्थियों के लिए बता दूं, दिन अच्छा जाएगा, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होने वाली है। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो कफ जन्य रोगों की संभावना। आज शिव चालीसा का पाठ आज आप करिए। लकी अंक सात, लकी कलर आपके लिए आज बैंगनी। और बात सिंह की कर लेते हैं। सिंह राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। सकारात्मक मन, आत्मविश्वास, दृढ़ प्रतिज्ञता, धैर्य, ये आपकी कामयाबी के सूत्र हैं। इनको लेकर आप आगे बढ़ रहे हैं और निसंदेह आप सफल हैं। आज पूरे दिन आपका मन काम में लगेगा, कार्यक्षेत्र में सारे काम होने वाले हैं। जरूरत पड़ने पर सहयोगियों का, ऊंचा अधिकारियों का समर्थन आपके पक्ष में आएगा। और वहीं जो आपसे कार्यस्थल पर जलन की भावना रखते हैं, आपको नीचा दिखाना चाहते हैं, वो खुद ब खुद शांत हो जाएंगे। वहीं व्यापारियों के लिए धनलाभ का योग बना हुआ है, व्यापार में वृद्धि के संयोग बन रहे हैं। और आज कोई मीटिंग होती है व्यापार को लेकर के, कोई मीटिंग मीटिंग इत्यादि होती है, कोई सौदेबाजी होती है, वो सब आपके पक्ष में जाने वाला है। वहीं जिन लोगों की नौकरी चली गई है वो प्रयत्न अगर कर रहे हैं तो सफलता मिल जाएगी। और संतान पक्ष मजबूत होता हुआ दिखाई पड़ रहा है, संतान की ओर से अच्छी खबर और संतान के शिक्षा के क्षेत्र में वृद्धि के योग दिखाई पड़ रहे हैं। घर में छोटे बच्चे हैं तो उन्हें मोबाइल, इंटरनेट इत्यादि से जरा दूरी बनवा करके रखवाइए, क्योंकि उनकी सेहत पर बुरा असर पड़ता दिखाई पड़ रहा है। और आज अपने मन की बात या मन की भावना किसी से शेयर मत करिएगा। प्यार का इजहार करने के लिए दिन ठीक नहीं है। जीवन साथी के लिए सकारात्मक बने रहिए और उनकी भावनाओं का सम्मान करिए। तो वहीं प्रेम संबंध में समर्पण बहुत जरूरी है। प्रेम संबंध में प्रेमी के प्रति ईमानदार बने रहना बेहद जरूरी है। और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो परिणाम है तो बहुत बढ़िया, लेकिन आज सेहत में थोड़ी परेशानी दिखाई पड़ रही, विशेषकर सिरदर्द की शिकायत से आज आप परेशान होंगे। खान पान का ध्यान दीजिएगा, समय से भोजन लीजिए और ऊट पटांग कोई चीज खाते हैं तो उससे परहेज करिए, सब कुछ ठीक हो जाएगा। भोलेनाथ के ऊपर दही अर्पित करिए, सब ठीक रहेगा। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। और बात कन्या राशि की कर लेते हैं। कन्या राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? दिन बढ़िया है, आत्मविश्वास से भरे हुए रहेंगे आप। जितने भी आपके सोचे हुए कार्य हैं वो सब एक एक करके पूरे होते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। भाग्य का साथ मिलेगा, आपकी योजनाएं सफल होंगी। और परिवार के मध्य अगर कोई गलतफहमी चल रही थी तो उसे सुधारने के लिए दिन बेहद खास है। आप प्रयत्न करिए, सब कुछ सुधर जाएगा, आपको उसमें सफलता मिल जाएगी। कोई पुराना विवाद था उसे खत्म करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। कोई परेशानी थी उसे खत्म करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है। बस एक बात का ख्याल रखिए, अपने अपने खर्च पर नियंत्रण रखिए और कहीं भी रहिए, कोई बात कहिए तो सीधा साफ दो टुक कहिए, ऐसी बात मत कहिए जिसे बाद में तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाए। अपने काम के प्रति ईमानदार बने रहिए। व्यापारी वर्ग के लिए भी आज का दिन बड़ा श्रेष्ठ है। व्यापार में वृद्धि के संकेत मिल रहे हैं, व्यापार में कुछ बढ़ाना, कुछ बदलाव करना, उसके संकेत मिल रहे हैं। कारोबार के सिलसिले में छोटी मोटी अगर यात्रा करनी है तो आप कर सकते हैं, लाभ होगा। जीवन साथी से सहयोग मिलता दिखाई पड़ रहा है और प्रेम संबंध में मजबूती। दाम्पत्य जीवन में नए बदलाव आते दिखाई पड़ रहे हैं और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए दिन सामान्य है, नहीं बहुत खराब नहीं तो अच्छा भी नहीं, बीचों बीच। सेहत से संबंधित परेशानी हो सकती है, थकान और आलस्य की स्थिति बनती दिखाई पड़ रही है। अपनी सेहत का जरा ख्याल रखिए। माता पिता का आशीर्वाद आज आपके लिए बेहद जरूरी है और भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के फल के रस से अनार सबसे बढ़िया होगा, अनार के रस से भोलेनाथ का अभिषेक करिए। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज ग्रे है। तुला की बात कर लेते हैं। तुला राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? धन कमाने के लिए, पैसा कहीं व्यापार में निवेश करने के लिए या कहीं भी निवेश करने के लिए आज का दिन बढ़िया है। किसी महत्वपूर्ण व्यक्ति से आपकी मुलाकात होने वाली है जिससे व्यापार में वृद्धि के अच्छे संकेत मिलेंगे। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से आपको सहयोग मिलेगा, दोस्तों के साथ अच्छा समय बीतेगा। जरूरत पड़ने पर दोस्तों से, भाइयों से, सबसे आपको मदद मिलती रहेगी और कार्यस्थल पर भी विपरीत का आपको भरपूर सहयोग मिलेगा। विपरीत के प्रति अट्रैक्शन बढ़ेगा आपका। कोई महत्वपूर्ण और बड़ा कार्य आज आप अगर शुरू करना चाहते हैं, बिल्कुल करिए, योजना बना करके आगे बढ़ जाइए, सफलता मिलेगी। मन की बात किसी से शेयर मत करिए और करना जरूरी है तो देख लीजिएगा कितना विश्वसनीय है। नौकरी चली गई है तो आज विशेष रूप से प्रयत्न करिए, सफलता प्राप्त होने वाली है। और व्यापारिक स्थल पर देखा जाए तो थोड़ी टेंशन कर्मचारियों के कारण होगी, लेकिन आप उसे सब हैंडल कर लेंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। भागदौड़ आज थोड़ी ज्यादा होगी, काम आज आप पर ज्यादा हो जाएगा, लेकिन सब कुछ ठीक कर लेंगे शाम होते होते, सो चिंता मत करिए। यात्रा की योजना आपने अगर बना रखी थी तो अभी उसको स्थगित करिए और जबरदस्ती कोई काम करने की कोशिश मत करिए। जीवन साथी से आज मतभेद हो सकता है। शादीशुदा लोगों के लिए दिन थोड़ा अच्छा नहीं है, सावधान रहना होगा। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और विद्यार्थियों के लिए आज एक्स्ट्रा मेहनत कराने वाला दिन है, सो दिन बहुत अच्छा है। और सेहत के मामले में आज आपको सावधान रहना है क्योंकि सेहत में परेशानी दिखाई पड़ रही, कोई पुराना रोग फिर से परेशान कर सकता है। आज भोलेनाथ के मंदिर में घी का दान करिए। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू है। बात वृश्चिक की कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है? चाहे वो आपके दोस्त हों, चाहे वो आपके भाई, सबकी मदद आपको मिलेगी। पूर्व में किए हुए श्रेष्ठ प्रयास का आज आपको परिणाम मिलने वाला है। कोई भी ऐसा कदम उठाएंगे आप तो आपको सफलता मिलेगी, लेकिन बस एक बात का ख्याल रखिएगा, जो आप कदम उठाने जा रहे हैं उसके बारे में पूरी तरह से जानकारी ले लीजिएगा और दृढ़ संकल्पित होकर के जब कदम उठाएंगे तो सफलता आपको अवश्य मिलेगी। नौकरी में पदोन्नति के योग बन रहे हैं, कार्यक्षेत्र में सफलता की स्थिति, नौकरी चली गई है तो नौकरी प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करिए। आमदनी बढ़ने का योग बन रहा है, रुका हुआ पैसा वापस आने का योग बन रहा है और किसी से बिना सोचे समझे आज वादा मत करिएगा क्योंकि पूरा नहीं कर पाएंगे। दोस्तों और कुछ खास लोगों से आज व्यापार में मदद मिलेगी, कारोबार बिल्कुल ठीक ठाक चलता दिखाई पड़ रहा है, यानी मिला जुला करके हर प्रकार से दिन बहुत बढ़िया। वहीं देखा जाए तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन श्रेष्ठ है, मन पढ़ाई में लगेगा और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो मद्यपान से जरा दूरी बना करके रखिए, क्योंकि चोट चपेट, एक्सीडेंट, वाहन से चोट लगने का भय है। अपने आक्रामक स्वभाव पर आज आपको थोड़ा कंट्रोल रखना है, क्योंकि इसके कारण परेशानी हो सकती है। कर्ज लेन देन के हिसाब से दिन बिल्कुल ठीक नहीं है, सो किसी को पैसा उधार मत दीजिएगा। जीवन साथी से आपको मदद मिलने वाली है, जीवन साथी से सम्मान मिलेगा। प्रेम संबंध के लिए दिन बेहद खास दिखाई पड़ रहा है। समय सेहत के मामले में थोड़ी थोड़ा ठीक नहीं है, सेहत से संबंधित कुछ परेशानियां आ सकती हैं। विशेषकर मैंने मद्यपान करने से मना किया है, सावधान रहिए। और जो लोग माइग्रेन के रोगी हैं वो भी जरा सावधान रहें। मैं विशेषकर आपको खान पान का भी जरा ध्यान दिला दूं, परहेज करिए और खान पान का ध्यान रखिए। भोलेनाथ के मंदिर में आज दूध का दान करना आपके लिए बढ़िया होगा। लकी अंक पांच, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। और बात धनु की कर लेते हैं। धनुराशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। नजदीकी दोस्त, आपके सहयोगी, सबसे आज आपको मदद मिलेगी। कार्यस्थल पर अधिकारी आपकी बातों से पूर्णतः सहमत दिखाई पड़ रहे हैं। कामकाज में सुधार होने वाला है। आज किसी ऐसे व्यक्ति से आपकी मुलाकात या बातचीत या सलाह आपको मिल सकती है जो या तो बुजुर्ग हो या आपकी नजर में आदर्श हो, और उसकी राय, उसका, उसकी सलाह आपके लिए बेहद खास होगी। समस्या का समाधान हो जाएगा। किसी भी खास कार्य के नतीजे पर पहुंचने के लिए या किसी भी खास सफलता के लिए आपको धैर्य बनाकर रखना चाहिए, समय का इंतजार करना चाहिए। दिन चूंकि अच्छा है, सो सफलता अवश्य मिलेगी। व्यापारियों के लिए अगर देखा जाए तो दिन फायदा दिलाने वाला है। व्यापार को बढ़ाने की कोशिश अगर आप कर रहे हैं तो सफलता मिलेगी। हालांकि इनकम में थोड़ी कमी जरूर आएगी, परंतु इतना भी नहीं कि आपको परेशान होना पड़े। कोई भी काम जल्दबाजी में मत करिएगा, नहीं काम आपके बिगड़ जाएंगे। और छोटी-छोटी बातों पर गुस्सा तो बिल्कुल ही मत करिएगा, नहीं तो काम अवश्य बिगड़ेंगे। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखद दिखाई पड़ रहा है। दाम्पत्य जीवन सुखद है और जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। प्रेम संबंध के लिए दिन देखा जाए तो बहुत बढ़िया दिखाई पड़ रहा है। प्रेम संबंध के लिए बढ़िया। और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, मन पढ़ाई में लगेगा। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सामान्य थकान और नींद की कमी से आप परेशान हो सकते हैं। वैसे सेहत अच्छा है, सेहत को लेकर के कोई चिंता नहीं है। आज रुद्र सूक्त का पाठ करिए और रुद्र सूक्त का पाठ करके भोलेनाथ का दुग्ध से अभिषेक करिए। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज हरा है। बात मकर की कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर क्या रहा है। दिन बढ़िया है। अचानक कहीं से धन लाभ के योग बन रहे हैं, किसी से उपहार मिलने वाला है। जीवन में चल रही परेशानियां वैसे तो यथावत बनी रहेंगी, फिर भी आज आपको खुशी मिलने वाली है। कार्यस्थल पर भी अधिकारी वर्ग आपसे खुश रहेंगे। कोई बड़ा फैसला करने के लिए, कोई पहल करने के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। बस एक बात का ख्याल रखिएगा, कोई भी कदम उठाने से पहले सलाह लेने से आप छोटे नहीं हो जाएंगे, सो सलाह अवश्य ले लीजिएगा। और मन की बात मन में ही रखिए, किसी से शेयर मत करिए। अब सवाल उठता है कि मन की बात मन में ही रखें तो शेयर ना करें तो सलाह कैसे लें? नहीं, मन की ऐसी बात जो कि गुप्त रखने योग्य है, उनको काम से संबंधित जो सलाह है वो तो लेना ही होगा, उन पर तो आपको ध्यान देना ही होगा। एकाग्रता जिन कार्यों में बेहद जरूरी है आज वो काम अवश्य करिए, उन कामों में विशेष सफलता मिलेगी। आज किसी पुराने परिचित से आपकी मुलाकात हो सकती है, हो सकता है कोई पुराना प्रेमी टकरा जाए। कोई भी कार्य आज आपको अधूरा नहीं छोड़ना है, जो कार्य आपने हाथ में लिया उसे पूरा करिए, अन्यथा नुकसान होगा। विवाद से बचने की कोशिश आपको करनी होगी और व्यापारियों के लिए दिन सामान्य है। खर्च पर आपके कंट्रोल जरूरी है और जो लोग अविवाहित हैं उन्हें विवाह का प्रस्ताव मिलने वाला है। प्रेम विवाह संबंधित मामले भी आज सुलझ जाएंगे, यानी प्रेम विवाह करना चाहते थे और बात नहीं बन पा रही थी, बनेगी। विपरीत के प्रति आज कुछ ज्यादा ही आकर्षित होंगे। दाम्पत्य जीवन सुखद और विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो टेंशन और निराशा भरा है दिन, यानी बहुत बढ़िया विद्यार्थियों के लिए नहीं है। सेहत में परेशानी होगी, आंखों से संबंधित परेशानी, गले में दर्द से संबंधित या गले से संबंधित कोई परेशानी आपको हो सकती है। भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के पान का बीड़ा भोलेनाथ को अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर ब्राउन। बात कुंभ की कर लेते हैं। कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन क्या लेकर के आ रहा है। कोई भी कार्य करिए अपनी अपने पिता की राय से करिए, या यूं कहें कि जो आपके बुजुर्ग हैं, आदर्श से हैं, उनकी राय से करिए। दिन अच्छा बीतने वाला है। हर मामले में आज आपको सावधान होकर के आगे बढ़ना है, क्योंकि दिन बेहद खास है, बेहद बड़ी सफलता आप ले सकते हैं। ज्यादातर कार्य आपके समय से पूर्व ही पूर्ण हो जाएंगे। नौकरी के लिए प्रयत्नशील हैं तो सफलता मिलने वाली है, तो वहीं नया व्यापार और नई नौकरी का प्रस्ताव अपने आप भी आपको मिलेगा। किसी भी काम को करने के लिए अगर आप संकोच करेंगे तो सफलता हासिल नहीं होगी, सो संकोच का त्याग करके बस आगे बढ़ जाइए। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन बहुत अच्छा है। व्यापार से संबंधित आज दिन लाभदायी रहने वाला है। छोटी छोटी बातों की परवाह मत करिए और आगे बढ़ जाइए। वहीं अगर कोई और व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जो है तो आपका मित्र, और कहीं निवेश इत्यादि करने के लिए आपको ऑफर दे रहा है तो अभी इस ऑफर को टालिए। वैवाहिक जीवन पूर्णतः सुखमय। अविवाहित लोगों के लिए भी दिन बहुत बढ़िया, प्रेम संबंध में सफलता मिलेगी, प्यार का इजहार करने के लिए दिन बहुत बढ़िया है और स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बेहद खास है। मेहनत करते हैं, अच्छी सफलता मिलेगी, यानी हर प्रकार से दिन ठीक है। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो कफजन्य रोग और सिर दर्द से अगर परेशान थे तो आपको राहत मिलेगी। भोलेनाथ के मंदिर में जाकर के आज कुछ दान अवश्य करिएगा, धन का दान। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज केसरिया। और बात मीन की कर लेते हैं। आपके निजी जीवन में कुछ अच्छे और बड़े बदलाव होने जा रहे हैं। दिन बढ़िया है। अचानक यात्रा की स्थिति बन रही है। काम के प्रति आज जबरदस्त जोश बना रहेगा। जो भी कार्य आप हाथ में लेंगे उसमें आपको सफलता अवश्य मिलेगी। ऑफिस हो या फील्ड, हर जगह आज आपको एक्स्ट्रा समय देना पड़ेगा, लेकिन एक बात तो तय है कि सफलता मिलेगी। अधिकारी आज आपसे पूरी तरह खुश रहने वाले हैं, आमदनी बढ़ने के योग बन रहे हैं और व्यापारियों के लिए भी आज का दिन बेहद खास है। किसी पुराने विवाद का निपटारा हो जाएगा, आपको फायदा मिलने वाला है। एक बात का ख्याल रखिएगा, नकारात्मक सोच अपने ऊपर हावी मत होने दीजिए, ये भारी पड़ेगा आपके ऊपर। और किसी से कोई अपेक्षा नहीं करनी है, जो करना है खुद के बदौलत। भावुक होकर के कोई कदम मत उठाइए। प्रेम संबंध में आज थोड़ा उतार चढ़ाव रहने वाला है, लेकिन जीवन साथी का भरपूर सहयोग है, यानी कि दाम्पत्य जीवन बढ़िया है। विद्यार्थियों के लिए देखा जाए तो मेहनत का समय है, लेकिन मेहनत करते हैं तो सफलता मिलेगी। और सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो सेहत में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहने वाली है, सावधान रहिए। और आज रुद्राष्टकम का पाठ अवश्य करिए, पाठ कर लीजिए, श्रवण कर लीजिए, काम चलेगा। लकी अंक आपके लिए सात, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है।
प्रिय दर्शकों, ये था मेष से लेकर मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।